हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel EXAM FYT में। दोस्तों, आपने YouTube की बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका delhi forest guard का पेपर समाप्त हो चुका है। अब दोस्तों आपकी रिजल्ट डेट की बारी है, कट ऑफ की बारी है। बहुत बड़ी खबर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। कितने बच्चे पीईटी में पास किए जाएंगे, आपके फिजिकल क्राइटेरिया क्या होगा, फिजिकल कब होगा, पूरी तरह से जो सूचना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। हंड्रेड परसेंट रियल दोस्तों बातें आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं, सटीक इन्फॉर्मेशन आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, जल्दी से EXAM FYT चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट आती रहे सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास फैला देना जिसने भी delhi forest guard का पेपर दिया है। पूरी तरह से वीडियो को सपोर्ट कर देना, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके। तो पहले दोस्तों हम क्राइटेरिया देख लेते हैं, आपका फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होने वाला है। फॉरेस्ट रेंजर के लिए जो मेल कैंडिडेट है उनके लिए हाइट मांगी हुई है 163 सेंटीमीटर, चेस्ट मांगी हुई है नॉर्मल 84, एक्सपेंशन 5 सेंटीमीटर। वहीं फीमेल के लिए हाइट 150 सेंटीमीटर, चेस्ट 79 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन। दोस्तों scheduled tribes races such as Assamese, Bhutanese, Gorkhas, Ladakhis, Mizoram, Naga, जो अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, जो पूर्वी राज्य है नॉर्थ ईस्ट, उनके लिए जो है रिलैक्सेशन दे रखा है। मेल की हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर मांगी है और फीमेल की मांगी हुई है 145 सेंटीमीटर। अगर आप इन रीजन से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए क्राइटेरिया अलग है हाइट का। अगर आप मेल कैंडिडेट है तो आपके लिए 25 किलोमीटर की रेस है और फीमेल है तो आपके लिए 16 किलोमीटर की रेस है। तो ये तो हुआ फॉरेस्ट रेंजर के लिए क्राइटेरिया। क्राइटेरिया अपना मेजरमेंट जरूर जान लें दोस्तों, फिजिकल तभी शुरू करें, अपने पहले क्राइटेरिया मेजरमेंट जान लीजिए। बिना क्राइटेरिया मेजरमेंट के आप तैयारी बिल्कुल भी शुरू ना करें। अगर आपका क्राइटेरिया फुलफिल है तभी आपका फायदा है फिजिकल की तैयारी करने का। वहीं बात कर लेते हैं FOREST GUARD की। FOREST GUARD में अगर आप मेल कैंडिडेट है, हाइट एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर मांगी हुई है, चेस्ट मांगी हुई है 84 सेंटीमीटर, एक्सपेंशन 5 सेंटीमीटर। वहीं फीमेल की बात कर लेते हैं, हाइट 150 सेंटीमीटर, चेस्ट 79 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन। तो ये हुई FOREST GUARD की बात। इसमें भी सेम है, नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट है उनके लिए रिलैक्सेशन दे रखा है। नेपालीज अगर आप हैं, सिक्किमीज अगर आप हैं, भूटानीज, आसामीज, सभी के लिए रिलैक्सेशन है। मेल की जो हाइट है एक सौ बावन सेंटीमीटर मांगी हुई है और फीमेल की 145 सेंटीमीटर। और रेस मांगी हुई है दोस्तों 25 किलोमीटर और 16 किलोमीटर।
तो अपना मेजरमेंट क्राइटेरिया आपने जान लिया। वीडियो अच्छी लग रही है तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दे EXAM FYT चैनल को, घंटी के बटन को जरूर ऑन कर लेना और दोस्तों वीडियो को पूरा सपोर्ट कर देना, सभी के पास शेयर कर देना। अगर आपको अपने मम्मी पापा का सभी का सपना पूरा करना है, घर वालों का, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, EXAM FYT चैनल को, और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। हमारे यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट सटीक इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो दोस्तों पहले मैं आपको रिजल्ट डेट बता देता हूँ, रिजल्ट की डेट क्या होगी, then उसके बाद कट ऑफ मैं आपको बताऊंगा, फिजिकल की डेट मैं आपको बताऊंगा, पीईटी में टोटल कितने बच्चे पास किए जाएंगे। रिजल्ट की डेट होगी आपकी अप्रैल लास्ट वीक, अप्रैल के लास्ट वीक में आपका रिजल्ट आने के चांसेस है। फिजिकल कब होगा? फिजिकल डेट जो है दोस्तों लगभग बीस से तीस मई के आसपास आपकी फिजिकल की डेट आएगी। अभी तक आपकी फिजिकल की डेट कंफर्म नहीं हुई है, जब कंफर्म होगी मैं आपको बता दूंगा। आप चैनल के साथ बने रहें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। पीईटी में दोस्तों कितने बच्चे पास किए जाएंगे? लगभग पच्चीस सौ से लेकर तीन हज़ार के आसपास बच्चे जो है पीईटी के लिए रखे जाएंगे। पच्चीस सौ तीन हज़ार बच्चों का फिजिकल कराया जाएगा। अगर दोस्तों आप ढाई से तीन हज़ार बच्चों में आ जाते हैं जो पीईटी में पास किए जाएंगे, तो ये समझ लीजिए आपका सिलेक्शन होने वाला है, केवल आपका पीईटी बाकी है। अगर आप पीईटी भी अच्छे से करोगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा delhi forest guard में। अब मैं आपको बता दे रहा हूं कि आपकी कट ऑफ क्या जाने वाली है कैटेगरी वाइज। अगर आप दोस्तों किस कैटेगरी से आपके कितने नंबर आ रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना, ताकि हमें भी पता चल जाए कितने स्टूडेंट का जो है सिलेक्शन होने वाला है इस बार delhi forest guard में। अगर आप जनरल में हैं और आपके एक सौ पैंतीस से लेकर एक सौ चालीस नंबर तक आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए दोस्तों आप पीटी के लिए तैयार होने वाले हैं। पीटी की अपनी तैयारी आज से ही शुरू कर दे वीडियो देखते ही। वहीं ईडब्ल्यूएस की बात कर लेते हैं, अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में और आपके एक सौ इकतीस से एक सौ पैंतीस नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों बिना देरी किए तैयारी अपनी पीटी की जारी कर दे, शुरू कर दें अगर आपको सिलेक्शन लेना है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना EXAM FYT चैनल को, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। दोस्तों आपको हंड्रेड परसेंट सटीक जानकारी हमारे चैनल पर मिलती है। अगर आप ओबीसी कैटेगरी में हैं और आपके एक सौ सत्ताईस से लेकर एक सौ तीस नंबर आ रहे हैं तो आज से ही पीईटी की तैयारी शुरू कर दें। दोस्तों पीईटी आपका बाकी है बस, अब तो जी जान से लग जाए, मेहनत करने लग जाए। मेहनत अगर कोई दिल से करेगा उसको मेहनत का फल अवश्य मिलेगा। अगर आप एससी कैटेगरी में, एससी कैटेगरी में एक सौ बाईस से एक सौ पच्चीस नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो बिना देरी के तैयारी आप शुरू कर दें अगर आपको सिलेक्शन लेना है। इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिलेगा नौकरी पाने का।
अगर आप एसटी कैटेगरी में हैं, एसटी कैटेगरी में 110 से 115 नंबर, और अगर आप दोस्तों एक्स सर्विसमैन हैं, एक्स सर्विसमैन में 105 से 110 नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो तैयारी आप शुरू कर दें पीईटी के लिए। क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया, मेजरमेंट मैंने आपको बता दिया। अगर आपका क्राइटेरिया मेजरमेंट फुलफिल है और इतने नंबर आपके आ रहे हैं कैटेगरी वाइज, तो आप तैयारी शुरू कर दें। आप किस कैटेगरी से, आपके कितने नंबर आपके आ रहे हैं, कैसा आपका पेपर हुआ है, अगर आप नौकरी पाना चाहते हैं तो आप तैयारी आज से ही शुरू कर दें। अपनी कैटेगरी, मार्क्स कितने आप कह रहे हैं, कैसा आपका पेपर हुआ, कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं ताकि हमें भी पता चल जाए कितने बच्चों का सिलेक्शन होने वाला है इस बार। तो दोस्तों सभी बातें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली। कोई क्वेश्चन क्वेरी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके जरूर जाना EXAM FYT चैनल को। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आपको यहाँ पर जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।